उसके मामा के यहाँ, वहाँ वो दोनों सुरक्षित रहेंगे। किन्तु आप तो उनके सबसे अधिक विश्वस्निय सेवक हो, मित्र। जब माहराज ने अपनी बेहन की संतानों के हत्या करने में तनिक भी संकोष नहीं किया, तो फिर मेरी सेवा और स्वामी भक्ती, मेरे पुत्र के प्राणों की रक्षा कैसे कर पाईगी। ठी तो भाहिए को मेरे पुत्र के विश्य में संदय हो गया। भाहिए, भाहिए पता नहीं किया करेंगे। श्री नरायन के नयाए में विश्वास रखो, देवकी। हमारा पुत्र साक्षात श्री विश्नु का स्वरूप है। उसकी रक्षा चस्टी देवी स्वेम करेगी आ गए मतुमंगल पूना मौसी के पोते होने के नाते तुम मुझे पहले से ही प्रिय हो पर जो भूमे का तुम मेरे जीवन में निभाओगे उसके कारण तुम्हारे प्रती मेरा प्रेम और भी अधिक बढ़ गया है आओ मित्र तुम्हारा सखा तुम्हारा स्वागत करता है हेमा शष्ठी सदेव इसकी रक्षा करना मा माराज मेरे होते हुए आपको कोई सफलता और असफलता के बीच केवल कर्म कांतर होता है दुरजन मेरा शट्रू असफल हो इसके लिए आवश्चक है कि ये कारे मैं स्वैम करूं कर्म करता है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो pa का ंस काल इस," पूजन संपन्न होगा अब सस्टी मैया अवस्य ही हर बुरी सक्ती से हमारे लल्ला की रक्सा करेंगी मैया मैं बुराई का नाश करके धर्म की स्थापना करूँगा चिंता मत करो आप जे देखो अधितियों से मिलने के लिए कितना लाला ही धुर है हमा लल्ला दसो दिशाओं में जिसके नाम का डंका बशता है वो महान मतुराधी पती आज मेरे साधारंड से आवास पर अवश्य ही कोई विशेश कारण होगा कारण है वो कार्य तो तुम्हें मेरे लिए करना है कि ए्याओंधपन में ड्लांगी पतिया कि लेला कि उऐ शामधी मैं या गैनलला की अरे आप सबको यहां देखकर मेरी प्रसन्नता तो और पड़ गई इतने आश्चरे चकित मत हो मधुमंगल तुम विशेश हो क्यूकि जितने धर्म परायन तुम हो उतना कोई नहीं तभी तो तुम देवताओं के दर्शन भी कर सकते हो पर तुम्हारे दादी कहां है मधु मेरा उनसे मिलने का बहुत मन है पूर्णा मौसी बहुत अच्छा किया आप आगें सच्ची जे तो वही पूर्णा आत्मा है पूर्णा मौसी जिन्होंने भविस्य वानी की थी कि जित जी के लल्ला होगो तब लगो की ब्या के इतने बर्शों के बाद ऐसा होना असंभव है किन्दू आज देखो हाँ पूर्णा मौसी आपके कही बाद सच निकली जे देखो मेरा लल्ला तुम्हे मेरा अदेश मानना होगा महराज हू मैं तुम्हारा यदी तुमने ऐसा ना किया तो परणाम क्या हो सकता है ग्यात है ना मैं तुम्हारे भी प्राण ले सकता हूँ नवजाज शिशू की हत्या करना तुम्हे भी प्रिय है न पूतना नवजाज शिशू क्या कि अब बूडी हो गई है ये सोधा दुख तो इस बात का है कि जी भर कि तरे लल्ला को देखना पा रही है जानत है गाओं में सभी क्या कहते हैं ये सुधा का लल्ला बहुत प्यारा है हाँ वो तो मैं हूँ कि अब तुम के सी हो पूर्ना?